अभी तक कि 200 सदिक चापे पड़ चुके हैं हमारे ED, IT, DRI, पुरिशतिस गड़ा में मतब कुछ लोग सेडिश्ट होते हैं पर पीड़क तो दूसरे एक पीड़ा देने में उनको आनंद मिलता है इस समय जो लड़ाई है वो केवल भारती जनता पार्टी है उसके प्रत्यासी से नहीं बलकि ED, RIT से भी होगी ये लोग राम के नाम से गायक नाम से वोट मांगे आज तक के बावन से लेका आज तक के उनके भलाक अभी नहीं किये आप समझते हैं कि सरकार फिर से आपकी बनेगी? बिलकुल बनेगी कांगरी सरकार बनेगी नकसलवाद से लड़ने के बारे में पिछली सरकार ने उस समस्क्रिती को सहेजने का काम किया सबसे ज़्यादा चर्च भारती जनता पार्टिक सासन काल में बना यह चुनोती स्विकार नहीं करें और धर्मान तरण इन ही कारकाल में सबसे ज़्यादा हुआ परवार के भाई बड़े भाई भी हैं माता जी भी हैं दूसरे तो बाटिकाई का मान है तो यह जब तक कि इन लोगों के अनुमती नहीं होगी मैं नहीं समाजता प्रियंका जी चुनाओं लड़ेंगे कांग्रेस के कारकाता होने के नाते यह का सकता हूँ कि कांग्रेस का ही पीम केंडिरेट होना चीह और मैं यह भी कहता हूँ कि इसके लिए रहूल गांधी जी मैं समाझता हूँ मैं बहुत दीन से सून रहा था कि लोग सभा में वीपक्षे के लोगों बोलने नहीं देते लेकिन केमरा भी किवा सत्ता पक्षे के तरह राता है राहुल जी गांधी भी संसाथ में बोलते हैं तो वो केवल चेयर को दिखाते रहते हैं यह 10 लाग करोड उपया अपने अपने उद्योगपती मित्रों का माप कर दिया तो रबडी नहीं है हम करें तो रबडी वो करें तो रबडी नमस्ते जैहिंद, you're watching or listening to ANI podcast with Smita Prakash Do like or subscribe on whichever channel you're seeing this or hearing this During the course of this podcast, I have spoken with many chief ministers like the chief minister of Uttar Pradesh, Uttarakhand, Assam and Madhya Pradesh Today, let's go over to Chhattisgarh which is a landlocked state and shares borders with seven other states Chief Minister Bhupesh Bhagel has completed five years in office and belongs to a small group of Congress chief ministers who wield power in the party He ended the long reign of the BJP in the young state and defeated the then chief minister Raman Singh who was in office for 15 years Now seeking re-election in 2023, Bhupesh Bhagel has blamed the BJP at the center for using unfair tactics before the state elections So I begin the conversation by talking to Mr. Bhagel about the IT and the ED raids which are happening in his state Mughi Bandar Ji, A&I podcast for coming to you Thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you so much, thank you Thanks a lot for estão from us and there are these 2-3 hours so it's could move on during thein channel क्छुए लोग मारने के कुशित कर रहे हैं यए हर्मलेस हैं बच्पने में हम लोग एसको जेव में लिए गुम दिश्टीज गूमत, फे तरने गा लेते हैं क्योंक Eagles गूलता नहीं कभी झातानी कभी ओ इसससाफ है जो जो किसी काटन इस दीखिए जेतना इंसान सामना से डर ग्राइन में खड़े थे साम का समय था और बड़ा भाई था बड़े भाई थे और मैं और मेरा लडगा तीन साल का था एक जरीला सांप वो बिलकुल मेरे लड़के के दोनों पैर के बीच से निकल रहा था आधे बीच पे निकला था तो मेरी नजर पड़ गई रेक्शन नी क वो भी नहीं कुछ नहीं करता है। तो जिव जन्तु को छेड़ना नहीं चीए उसको चुप चाप जाने देना चीए वो आपको नुकसान नहीं पहुँचाएगा। तो इसमें किसी ने ये नहीं कहा कि हां साम दिखा तो कोई काल आने वाला है बुरा काल है ऐसे कुछ नहीं होता बलकि उसको तब दूसरे रूप यदि आप आध्यात में में आप रूची है तो कुंडली जागरन के आप देखेंगे तो सर्प ही उसका नाग देटा है और और हम लोग तो नाग मजमिक पूजा भी करते हैं जिसे डरते हैं उसी पूजा होती है और उस ट्वीट के बारे में कहूंगी जो कुछ दिन पहले ही दो दिन पहले आपका जन्म दिन था तो आपने कहा प्रधानमंत्री को धन्यवाद किया और हो मिनिस्टर को भी कहा कि धन स्टार्समांत्ट रेट्रेक्ट। बारे में राजांब होती हैं जिस टॉज दिन पहले हम नोगे बाले एक है राश्टी महाद्वेशन भी जवा था ताउचा आप्टिश में राज़ी तो लुज ट्रों दोजुटय। प्रावधान उसमें तो बीना इस ए आए यर नंबर के उन्होंने हमारे कारकरतों का च्छापडाला क्योंकि उनको बाधित करना था महावजेशन को इसमें भी वो लोग जो अभी मेरे जन्मेदिन के दिन बहुं सारे कार कम हुए तो जो लोग उसको अर्गनाइज कर रहे थे उसके घर में जाक बैठ गया है एड़ी वाले मुझे पता भी चला कि आप लोग चापा डालने वाले हैं आज करेंगे क्या आज नहीं कल तेईस तारीक है कल करेंगे तो यह सूचना भी थी तो मैंने कहा भी ठीक है तो प्रधान मंद्री ची के धन्नवाद दिया कि आपने यह मानते हैं कि क्योंकि आपका जनम दिन था इसलिए चापए मारे गये थे उसी दरूऊड़ी कर सकते थे बाद में कर से रेगलर कर रहा है उसमें कहां रोग कहां है को रोग भी नहीं सकते हम तो स्वागत ही करेंगे आई है हमारे हां कर वाई करी कि क्या दिक्कत है लेकर आपने चुना कि वह कारकम विफाल हो जाए और उन्हीं के घर में मनिज बंचोरे आसिस वर्मा है इनके इन कारकरता हूं के हमारे विनो दुबर्मा जी मेरे राजितिक सलाकार है उसके घर में मारे गया क्योंकि उसब बिवस्ता देख रहे थे लोग तो उसके हां तो डिश्टर्ब हो जाए लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई कार महादुशन सबसे अच्छा सफल महादुशन हु आपका इशारा किसकी तरफ है जो एंदरम सरकार बैठी उसी इसारा करें गया और किसे पीडा मिले हमको चिजी बात है उन लोग ऐसे दिन चैन करते हैं जिसे हम लोग हम लोगों को कारका मोद दौस्त हो जाए पर दौस्त नहीं हुआ बिलकुल नहीं हुआ मुख्यपंतरी जी अगले प्रशन से पहले एक छोटा सा प्राइमर देना होगा हमारे दर्शकों के लिए और हमारे सुननेवालों के लिए Here's a short primer The Patan Assembly constituency falls in the Durk district in central Chhattisgarh Vijay Bhagel defeated his uncle Chief Minister Bhupesh Bhagel in the 2008 Chhattisgarh polls from the Patan seat In 2013, Bhupesh Bhagel won back the Patan seat by defeating his nephew Vijay Bhagel Vijay Bhagel did not contest the 2018 Chhattisgarh Assembly election but contested the 2019 Lok Sabha election and won from the Durk parliamentary constituency winning with a margin of over 400,000 votes against Congress' Pratima Chandrakar लेकिन तेज तारीक के घटनक बात पता चला कि असले जो प्रतिद्वंदी है वो एडी और आइटी है चुनाओ पार्टन में वही लोग लड़ेंगे क्योंकि पार्टन की छोटे-चोटे कारकरताओं कि हां उसके हां चाहपा डाल रहे हैं इसका मतलब यह है कि आने वाले समय में मनितकारकरताओं से कहा अपने साथियों से कि पिछले समय मैं चुनाओं में गया नहीं था नामांकान मर भरा और आप लोग चुनाओं लड़े अब जब मैं लड़ता था खुझ से उसे तीन गुना ज्यादा वोड़ से आप लोग जीताय थे लेकिन इस समय जो लड़ा है कि सुरू सुरू में कोई भी जब घटना घड़ती तो उसका प्रभाव पढ़ता है जब प्रसम लहर आया था कोरोना का तो सब लोग डर यह था सामय थे लेकिन दूसरे लहर में ज्यादा महते हुए लेकिन डर कम हो गया था कोविट से भी ज्यादा डर है एडी का कहीं गिरबतार करें तो जेल में फिर जेल में रहे तो जमानत नहीं होना सुप्रीम कोड़ता की जमानत नहीं होना है तो आप एक तरफ पूरी संपत्ति चप्त कर लिए दूसरा उसको जेल में डाल दी है बेल होना नहीं है तो जिंदगी बरबाद है और किवल एक ब्यक्त कि लिस्त की निकालेंगे उन्होंने कि कैंडिडेटो निक ली अगर वहy जानते हारने वाले ले टारेंगे पिर फिर वेड रिए और उन्मिध्दार ती मेज़ुन गाती हुए टिरफार है इस इसमें में कभी जीत नहीं से नहीं है। मतलब वो उसमें जीतने वाले नहीं है तो जो पहले जो candidate है उन 21 सीटों में वहाँ पर सब नए candidates हैं इस बारी जो पंचायत election से लेके या फिर विधान मतलब they are not known names जो अब लगाए हैं तो what do you think कि उसमें क्या रणीती हो देखिए उसमें दोनों प्रकार के होते हैं वो तो रिस्क है कि unknown face यह सामने लाएंगे तो क्योंकि उसके खिलाब कोई charges नहीं होता उसके उसके ब्यक्तिगत बिहार के बारे में आप कोई commit नहीं कर सकते तो वह एक कई दर रहता है लेकिन दूसरी तरफ यह है कि कोई जानता ही नहीं तो बचजद जो लोग है वो हां था लेते हैं पिर बुरी कदर से हा रते हैं ऐसा भी होता है कई बहुता है कई बहुर नुकसान होता है तो रिस्क उन्हों West लिया है और मैं समझता हूं कि नुकसान ही उठाने वाला रिस्क लिया है आपका लिस्ते यार है अब हमारी मीटिंग सुरू हो रही कहा पर अभी देखिए ब्लाक लेवल पे हमारे जितने केंडिडेट हो आउधन दे चुके हैं ब्लाक के बैठक हो के अंजुनसा करके वो जि जिले के बैठक होगे और जिले के बैठक के बाद प्रदेश में फेजेंगा प्रदेश में जैसे आता है उसके बाद मीटिंग के तर सुरू हो जाएगा तो बहुं सारे तो सिंगल ही होंगे सिंगल मतल जो आविधक हैं किसी विधान सभा में जैसे अभी पांच विधान है जब एक ही आविजन आया है और वो विनिंग केंडिडेट है हमारे सर्वे किसा आप तो फिर हाई कमान फैसला करें कि ऐसा नहीं है कि वो उस हाई कमान के पास सरवाधिकार है वो अपने रंडिती के तहत कुछ भी फैसला कर सकते हैं जी दो हजार अठारा में जब आप सता म आए थे तो रमन सिंग जी को आपने हराया जो दो हजार तीन से लेके दो हजार अठारा तक सबसे लंबा कारेकाल था उनका उन्हें हाया आपको जायंट किलर भी कहा जाता था उस वक्त क्या आप समझते हैं कि बीजेपी उन्होंने तो अभी मुख्यमंत्री का कोई चेहरा गोशित नहीं किया है क्या इस बार भी वो रमन सिंग को ही लाएंगे क्योंकि वो तो कुछ कहनी रहे है आप क्या आपके हिसाब से क्या रमन सिंग जी फिर से आएंगे मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में नहीं वो तो सारुजुनिक हो गया वो नहीं रहेंगे वो पुरिंदेश्वरी जी प्रभारी थी भारती जनता पार्टी के अब तो उन्होंने का कोई चेहरा नहीं है बात के और प्रभारी आए तो भी उन्होंने का कोई चेहरा नहीं है हम बीना चेहरा की चुनाओ लड़ तो इसका मतलब यह है कि भारती जंता पार्टी का अपना कोई चेहरा चाहतीस गड़ में नहीं है पर इससे कोई आपको लगता है कि इससे कोई नेगेटिव असर हो सकता है क्योंकि कॉंग्रेस में करनाटका में भी आपने कोई घुशे तो नहीं किया था उससे पहले कि कौन बनेगा मुख्यमंत्री अगर जीतते हैं तो अलग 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 प्रदेश में राजनितिक दल अलग समय में नीरने लेते हैं हम लोग इस प्रकास नीरने लेते हैं कि हमाचल में भी आपने नीमे आनि है मतलब समृक नेतुरित में हम लोग चुनाव लडे, करनाटा में जुनाव लडे, तो ऐसे कई राज ये हैं जिसमें हम लोग समृक नेत्रित लड़ते हैं, कई बार चेरा सामने करके लड़ते हैं, भार्ति-जन्त पाड़ भी चुनाव जीते, तो उस वक्त यह बात चल रही थी कि 5 साल में 2.5 साल आपका होगा, 2.5 साल सिंग देव जी का होगा, लेकिन आपने 5 साल पूरे निकाल लिये, तो ऐसे क्यों होता है कि कॉंग्रिस में हर जगा दो कैम्प होते हैं, दो लीडर्शिप कैम्प होते हैं, चाहे करनाटका में सिदरा मरिया जी, डिके शिफ कुमार, राजस्थान में गहलो जी, सचन पाइलेट और फिर छतिसगार में सिंग देव भागेल ऐसे क्यों होता है कि दो कैम्प होते हैं हमेशा और फिर गांधी परिवार डिसाइड करता है कि वो फाइनली किसको चूज करता है अब खड़गी जी हमारे राष्टी अद्धच रहे हैं किसरी जी भी राष्टी अद्धच रहे हैं वो आप बीसा पहले की बात करें तो आपके लोग गांधी फैमिली बोल दिया सोनिया जी सतरह साल तक लंबे सबसे जब से कांग्रेस के गठान हुआ सबसे लंबे समय तक राष्टी अद्धच रेगलर कोई रहे हैं तो सोनिया जी रही है जी जी इसलिए आप ऐसा कह रही है लेकिन ये है कि कांग्रेस की बात क्यों कर रहे हैं भारती जन्ता पार्टी में कई केमप रहते हैं अलग अलग प्राम तो हम निकाल के देख लिए यदि मद्धप्रेस की बात करें तो जहां सिवराज सिंग का एक केमप है तो दूसरा विजय वर्गी केमप है तो नरुत्तम मिश्रा के भी केमप है अब तो जूतिरादी सिंध्या जी पे उख गया है विए उसका अलग केमप है चत्तित गड़ में भी आप देखें कितने केमप में बटे हुए है सरोज पांडे का अलग केमप है तो अब आदवासे नेताओं को सब खताम ही कर दिया गया तो वो केमप बचे नहीं तो रमान सिंग का केमप हो गया सरोज पांडे केमप हो गया फिर अभी अरूंसाओ नया अदवासे नेताओं का केमप हो गया तो सब में केम तो सभी पार्टिम रहता है ऐसा नहीं कि और चेक एंड बिलेंस तो चलते ही रहता है राजी नदीम मैं अब कुछ जो खास दिक्कते हैं चतिसगर में एक तो आप नकसलवादियों के ऊपर जो आपने कदम उठाएं है उसके बारे में आप हमें थोड़ा सा बता दीजे बिफोर आप एंड प्राइमर नकसल्स और नकसलाइट और माविस और रेबल्स वह वेच्ट अर्म रबेलियन अगांस पासब्स और नकसल्स और नकसलाइट और देया वेच्ट अपर नकसल्स कारेकाल अर्बड़ाद लगाएं मुक्मांतर जी पांट साल के आप के कारेकाल में नकसल बाद इससबसे बड़ी चुनाओती थी पहली बात तो जब आप 2018 में आए और फिर हमने देखा जो दंतेवारा में हुआ, जो दस जवान मारे गए थे, उनका ड्राइवर भी मारा गया था, और आपने पार्थिव शरी को कंधा भी दिया था, और कहा था कि उनकी शहादत जो है वो बेकार नहीं जाएगी, तो जो नकसलवाद के उपर काबू पने के ल हुई थी लिकन आज नकसलवाद नहीं है वहां, लुकर अन्य राजियों में भी हैं, लेकिन हमारे एंधागली व Tennयरू पर परेशघिती हैं, वो दूसरी राजियों से अलगा है, लेकिन हमारे एंधाया जो नकसलवाद से लड़ने के बारे में अलग अलग राजनेताओं के समाजी क्षेत्रम काम करने वालों के अलग अलग नीतियां रही है पिछली सरकार ने उस समस्यक निदान करने के लिए उन्होंने बंदुक के बदले बंदुक गोली के बदले के उली इस रह निती से चला और जितने भी नकसली हो नकसली जान गई उसमें आदवासी हैं और ब्यापारी भी हैं पत्रकार भी हैं राजनेता हमारे तो प्रतम पंक्तिक सारे निता सहीद हुए थे जी नक्सली घटना में बीसी शुकला जी वीसी शुकला है नंद कुमार पटेर है महन कर्मा उदय मुदलार बहुं सारे निता और एक द दिश्ट्री से देखना चाहिए हमारी सरकाराई तो हम लोगों ने कहा कि भई आज तक के दुनिया में जितने भी समस्यक समाधान हुआ है वो गोला वारुस से तिन हुआ नहीं है बात्चीत से हुआ लड़े भी तो लड़ने के बाद फिर बात्चीत से ही समस्यक समाधान निकला हम लोग भी बात चीत करेंगे लेकिन सबसे पहली बात है कि पत्रकारों मुझसे पूझा था तो क्या नकसली इसको बात करेंगे वहले नहीं मैं अपनी लोगों से बात करूँगा जो हमारे आदवासी भाई हैं बस्तर के लोग हैं परमपरगत रुफ निवासी हैं पत लोगे चाहते हैं कि यह समस्य दिदान हो और उसका तरीका यह है कि विस्वास जीता जाया है दूशाइस जीतने के लिए हमने जहां जमीन वापस किया क्योंकि अधवास्तर के लोग हमेशा जल-जंगल जमीन की लड़ाई लड़ते रहें और इसलिए हमने विश्वास जीत आदिवासिक जमीन लेगए थी उद्योग लगाने उन्होंने जमीन सरेंडर करदे थी लेकिन राज सरकार पांस साल से वापस नहीं कर रहे थी हमने का सबसे पहले जमीन वापस कर दें 17 किसान के ब्याली स्वयकर्शं कर जमीन- और उसके बाद फिर उनको फारेश्ट राइट एक टाहत आधिमानेता पत्र दिये मूल निमासियों को हाँ वहां के रहने वाज जो काबिज है मतब उसमें जो फारेश्ट राइट एक में जो नियम बना है 2006 का तो उसमें 13 दिसंबर 2005 के पहले जो काबिज थे तो जो आधवासी हैं उनको तो उसके पहले काबिज होना जरूरी है उसको पट्टा देना है दूसरा जो गैर आधवासी हैं तो उनको या तो तीन पिठीस निवास कर रहा हो वहां से कबजा 13 दिसंबर 2005 के पहले होना चाहिए या फिर 75 साल का तो उस आधार पर हमने पट्टा बांटना सुरू किया और फिर जितने वहां पूरे 36 गड़ में किसानों के रिण माफी और 25 रुपे कुंटल में धान खरीदी जो माइनर फारेस्ट प्रिडियूस है उसका समर्थन में लोग घोसित करना पहले साथ प्रकार खरीदे थे मिलता था भी मदर पर उतने ही साथ तो चार हजार रुपे प्रतिमाना पूराखम ने कर दिया उसका फाइदा यह हुग कि लोग लोगों को आस पैसा आया और पैसा आया तो उसके बाद उनों गाड़ियां खरीदी घर में समान खरीदे मकान बनाये पतनी के लिए बच्चो आया और उसके करणा से यह चार पहिया वान भी वा दो पहिया वान भी वा तो पहले सड़क को यह मानते थे यह पारिमिलिटी फोर्स के लिए है मतला हमको मारने आ रहे हैं कि विकास के लिए नहीं है यह मारने आ रहे हैं और जब उसके पास खुद के गाड़ी हो गई पहल का मतलब है आपकी जमीन लेने आ रहे हैं बिलकुल यही लेकिन हमले जो अर्थ निती अपना है उससे बिलकुल उलट हो गया और उलट होने से फायदा यह हुआ कि लोग बोले यह रही है तो हमारी आउसकता है और पांस साल में कोई सड़क नहीं कटा नहीं तो नए सड़क ब बारुद भरते थे बलाष्ट करते थे नकसली गाउवाले सवयक करते थे अब गाउवालों का आसकता है तो नकसली कहे भी तो सड़क काटने वाले नहीं आप हमारे दर्शकों को या सुनने वालों को यह समझा दीजे क्योंकि कुछ हमारे दर्शक जो हैं और सुनने वाले जो हैं वो हिंदुस्तान से बाहर रहते हैं सड़क काटने का मतलब क्या होता है नकसली सड़क काटते हैं क्यों सड़क काटते हैं यह सड़क इसलिए काटते हैं कि पैरलमेटर फोर्स मता है नकसली भी वही रहते हैं गाउं में वही लोग भोजन तियार करते हैं वही सड़क क तो अब हुआ यह कि जब गाड़ी खुद के पास हो गया तो वह सड़क काटना बंद कर दिये तो सिर्फ घटनाओं में बड़ी कमी आई जैसे अभी आपने बताया दंते वड़ा में दस जवान सड़क तो बन गया था पुराने समय में कभी उसको फिट किये थे उसके बहुत पहले सड़क बनने इस पहले अब बन गया वहां केम भी खुल गया गाड़े निरवाद रूप से आवगावन करते रहे लेकिन यह जो हमारे केमप है उसको थोड़ उटाना पड़ता है आपने जून में कहा था कि साढ़े 600 गाउं जो है वो नकसल मुक्त हो गये तो हमारे सुनने वालों को यह बताई कि नकसल मुक्त का अर्थ क्या होता है क्या उन्हें वहां से एक्स्ट्रिकेड निकाला जाता है या फिर उन्हें मेंस्ट्रीम में लाया जाता है और वापस गाउं में भीज़ जा जाता है तो नकसल मुक्त का क्या मतलब होता है नकसल मुक्त का मतलब यह है कि अब उसके वो गाउं उसके कवरीक चेतरी से बाहर हो गया पहले उस गाउं में हमेशा आते जाते थे उसके जन मिली से रहते थे संगम सदस से होते थे व और उसके कारण से उनके संपर्ख खतम हो गया, अब वो जा नहीं पा रहे हैं, जैसे जीरम घाटी की घटना के जो हुआ था, उस समय रात के दिन में कोई नहीं जा पाता था, तो 25 मैं 2013 की घटना जो हुई, उदसत में थे, उस घाटी से कोई गाड़ी नहीं निकलती थी, बह होगा कि, वहां के लोग, वहां हम लोग काफी बना, सबजी, खेती करना शुरू कर दिये, और पपीता लगा है, मिर्ची लगा है, लोगों को जमीन भी दिये, और सारे खेती में जूर दिये, लाबकारी, उनको कारे देना शुरू करते तो, वो लोग सब नकसलियों से, तो एक तरफ वो हुआ, और दूसरी बात ये है, कि लगातार सासां से वो जूरते गए, और उसके जूरू का लाब उठाते गए, तो वो पहले नकसलियों के कबजे में था, अब वो राज सासन के अधिना, मतब मेनिस्ट्री में लोग आ गए, तो ऐसे 600 से अधिक गाउं है अब नकसल मुक्त हो गया है, जिले के जिले मुक्त हो गया है, भारत सरकार ने खुद कोंड़ा गाउं जिले के नकसल मुक्त जिला खोशित किया अब इन नकसल मुक्त गाउं में जब चुनाव होंगे तो आप समझते हैं कि यहाँ पर वाइलेंस की कोई उमीद नहीं है लेकिन और वो किसी की घर में अचानक कोई पहुँच कि जिस प्रकार से गुंडे बदमास करते हैं, उस प्रकार के रहनिती आपना है, एक और बात पूछूंगी, आज के अकबार में भी ये आया है कि आपकी सरकार ने रामवन, गमन, परियतन सरकेट किया, दिली की मीडिया थोड़ी सी घबरा रही है, जो लुटियन्स मीडिया कहते हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो बीजेपी का जो हिंदूत्वर नारेटिव है, उस से टक्कर ले रहे हैं भुपेश बगेल जी. ये हमारी चतिजगड की संस्कृत ही है, जिसको हमने सामने लाने कोशिश की है. भगवाराम का जब बनवास हुआ तो बहुत समय तक के दंड कारण में रहे जो चतिजगड का हिस्सा है. और दूसरा कौसिलिया का मायके भी है, हमारे चतिजगड को दक्षिन कौसल कहा जाता पुराने आवसेज भी हैं, लोगों की समयतियां भी है, तो वो सब चीज़ों को सहज ने के काम किया हमने है. सबरी माता के मंदीर है, जहां राम ने जूठी बेर खाया है, तो मंदीर तो साइकड़ साल पुराना है, राजी लोचन का है, राजिम में, तो वहां भी बहुत स सारी समयतियां जुड़ी हुए है, तो सब उसमें हम लोगों ने उसको राम और गन परेटन परत्पत का नाम दिया, ताकि एक चीज़ यह है कि लोग के भावनात्मा कर उसे जुड़े भी, दूसरी बात यह है कि परेटन को भी बढ़ावा मिले, और चत्तित गड़ के बार जहां राम और कृष्ण दोनों गए हैं, आरंग, यह जहां चंद्खुरी, जहां कौसिलय माता के मंदिर, उसके दस किलमेटर के दूरी में, महां प्राचिन, सैकड़ो साल प्राचिन आपको राम के भी मंदिर मिलेंगे, सियू के भी मिलेंगे, कृष्ण के मिलेंगे, मुर आरी से चीर के उन्होंने भोजन कराया था, क्योंकि उसको सेर भूखा था, और अपने पूत्र के आरी से चीर के उन्हों दिया था, तो वो आरंग है, आरी से आरंग, तो वहां राम भी गए हैं, कृष्ण भी गए हैं, तो कृष्ण से भी जुड़े हुए हैं, और राम से भी जुड़े हैं, जन मानस में हैं, हमने कृष्ण कुझ बना दिया, जितने प्राचीन हमारे पेड़ पौधे हैं, जंग, उसको हम कृष्ण कुझ में लगा रहे हैं, ताकि सहर के लोग भी जाने कि ये प्राचीन, आज को तो गंबले में सब कुछ होता है, बुंसाई आपक आपको पीपल भी मिलेगा, लेकिन सच में, सहर में तो कंक्रीट का जंगल होते जा रहा है, तो वहाँ जो प्राचीन जो पेड़ हैं, उसको हम लोग लगा रहे हैं, ताकि हमारे आने वाले पीड़ी उसको जान सकें, समझ सकें. आपने आठ मूर्तियों की स्थापना भी की है, राम जी की मूर्ति भगवान राम की, तो ये भी बात उच्छी कि कॉंग्रिस पार्टी जो है, 36 गड़ में एक एक्सपेरिमेंट कर रही है, कि सेक्यूलरिजम का चोला उतार के, बीजेपी के जो कोर कॉंपेटेंसी है, जो कोर कॉंपेटेंसी, पुलिटिकल हिंदुत्वा को अपनाने की कोशिश कर रही है, और भुपेश भगेल जी ये एक्सपेरिमेंट कर रहे है, अगर 36 गड़ में सफल हो जाते हैं, तो ये जो हिंदुत्वा के लिए चैलेंज, बीजेपी के हिंदुत्वा, पुलिटिकल हिं अपना पत्र में नहीं था, लेकिन लोगों के जन मानस में जो बाते हैं, हमारी हाँ तो राम कोटी है, जब संकट में आते हैं, तो उसी से सब गाउं के लोग उसे लोन लेते हैं, कम ब्याज दर पे, उसा एकड़ो साल से चला आ रहा है, और जब हम फसल आता है, तो उसको पहले राम काते हैं, एक नहीं बोलते हैं, वहां से शुरू करते हैं, तो जन जन में ये बसा हुआ है, अब दूसरा इनको 15 साल माओं का मिला था, ये लोग क्यों नहीं बनाए भई, और जहां जहां राम गुजरे हैं, वहां हम लोग मूर्ती सापित कर रहे हैं, लेकिन इन पर नहीं कर रहे हैं, केवल आप दिल्ली के पत्रकारों साथ दिखते हैं, केवल उनको दिखता है कि भारती जनता पाड़ी स्छीना क्या, ये कभी चर्चा किया कि आदवासी के लिए पूरे दुनिया में चत्तिस गड़केला राज्य है, जो आदवासी निर्त महुसों करा है, और तीन साथ से लगातार करा रहे हैं, और केवल मैं हर साल हर राज्य के लिए मंतरन भेजता हूँ और उसके टीम आती है, उसमें प्रदर्सन करते हैं, और ना केवल देश के विभिन राज की लोग आते हैं, मतलब आप समझज़े केरल से लेके आपके लद्दाक तक के कलाकार आते हैं, और तीन साथ से आ रहा हैं, और उसके साथ विदेश के कलाकार आते हैं, 26-27 देश के कलाकार आ चुके हैं, हर साल हम लोग 8-9 देश के कलाकार को बुलाते हैं, और वो लोग भी बड़े प्रदर्सन करते हैं, वो लोग भी करते हैं कि कहीं दुनिया कहीं नह आज तक के बावन से लेके आज तक के उनके भलाक अभी नहीं किये हम लोग दोनों सेवा कर रहा है इनके जो चद्मराष्टबाद है या हिंदुत है उसका जवाब संस्कृति है हमने चतिजगड़िया संस्कृति को जन्मानस के सामने देश अर्दुनेक सामने लाया है यह मह कि आदिवासियों के संस्कृति को बढ़ावा दिया उसी प्रकार से आपके राज में 30 प्रतिशत या कुछ आदिवासि है तो उसके जो देगोडी है उसके गोटूल वो आस्ता है जी आसता केंदर महां पुजा पाड़ करता है हां जी तो उन देगोडियों को हज्जारों क का चार्ज लगा रहे हैं कि मैं देखिए जो लोग रहा रहे हैं जी मेरे यहां चतिस गड़ में आदवासी हैं जी बतीस परसेंट पिछड़े वर्ग हैं पैंतालीस परसेंट तेरा परसेंट एस्थी हैं और अलपसंख्यक तो ने आदवासी के संस्कृति को सहज नहीं का काम किया और जितने उसके पुजारी हैं बैगा है गुनिया बहुत क्योंकि लोग घरीब लोग हैं लेकिन अपने संस्कृति को लगातार वो पीढ़ी दर पीढ़ी वो लोग बचाय रखे हैं उनको साथ आजार रुपे साला न लोग और उसके रेवडी नहीं हुआ फिर कैसे रेवडी होगा भाई यह आपने भी कहा था कि अगर हम करें तो रेवडी अगर आप करें तो रवडी ठीक हैं यह दस लाग करोड रुपया आपने अपने उद्योग पति मित्रों का माप कर दिया तो रवडी नहीं हैं हम करे तो उसके बाद आप हमारे अंसुची जातिक लोग रहते हैं गुरु खांसी दाजीक मानने वाले बड़े संख्या में हैं तो हम लोगों ने फैसला किया कि हर ब्लाक में उसका बढ़िया जैद खाम बोलते हैं जैद खाम बोलते हैं तो उसको माडल के रूप में माडल जैद हम हर ब्लाक में बनाएंगे उसी प्रकास है लुत्रा सरीफ है बहुत प्राचीन है बिलासपुर जीले में उसका संदर्री करन किया उसमें करोड रूपे हमने कर्च किया तो जीतने अभी हमारे हां सिरपूर है सिरपूर करीब 10 वर किलोमेटर फैला हुआ जिसमें भगवान बुद्ध के अन्यों मता वहां स्थूप नहीं है वहां एक्चल में एजिकिसन होगरा काम होता था और शोध का काम होता था अरुवेद के नागरजुन का कारीश सली रहा है जो भगवान बुद्धिक बात जो सबसे बड़े इनके यह हुए तो नागरजुन को मानते हैं औ तो वहां बहुं सारे भगवान बुद्ध के अनेक मुदरों के मुर्थियां हैं और उसके साथ सारा हृर, शयूलिंग भी है वहां विष्णु के भी है, वहा जैन भी है तो सारे जो मत वाले हैं उसके एक जगह 800 साल पुराने है हजारों साल पुराने दस वर किलमेटर फेड़ा है इतने बाड़े जगत हैं हिंदुस्तान में कहीं नहीं है उसको भी हम साजास हमारे हैं मतलब यह है कि जो जो चीजें वहां हैं हमारे सर्वधम आर्क रहे हैं सभी धर्मों के तो उसको हम सहेजें उसको बचा के रखें और किसानों के बारे में कह रहे थे यह जो आपका जो किसान याएं योजना के तहट आपने जो जिस उदेश से आपने यह प्रोग्राम स्टार्ट किया था इसमें और पी-एम किसान सम्मा निधी में इन दोनों में क्या फर्क है और यह है भी कि नहीं 2014 में बहुत जोर सोर से भारती जनता पाड़ने गुजरात माडल के बात कही उस समय किसानों का अस्वास उनों ने किया कि हम स्वामी नाथन कमिटी रिपोर्ट लागू करेंगे तो जिस समय 2018 में हम लोग की हिसाब लगाए है तो कहा हम 2400 रुपय कुटल मिलना चाहिए हमने 2500 रुपय कुटल का वादा किया रहुल जी कहा थे 2500 रुपय का बात वनों ने कि रिण माफिक बात कही तो हमने वादा किया अब उसके बाद कहा है कि भारत सरकार ने सभी तो दूसरे साल उन्होंने doing लगा दिया 2018 उनीस वद्वाद और गाद बीस में अऔर लगा दिया अणन हम्रें का कोटा कम कर दिया हमको निलामी करने पड़ी बजार में धान को निलामी करने पड़ी और उसके बाद फिर हम लोगों ने फैतला किया कि राजे गांधी किसान नया जना हम लागो करेंगे समर्तन में खरीदेंगे उसके साथ राजे गांधी किसान नया जना हम लागो करेंगे तो फिर हमें जो मिलेड्स है उसके भी उतपाद कही है उसको भी दीये गन्ना आज गन्ना में सबसे ज़्यादा कीमत गही है तो चथाथिस थान का सबसे ज़्यादा कीमत है तो ==== कोदोकुटकि का तो समर्थन मिल भादिक थूकार ने घोसितनaconे जो करता ने खूसित नियाविक्षना कि कहे हुए लगहु पूस्ता खेके लिए पिए करे उसको भी हम लोग राजी गांधी किसान नायजना के दाइरे मिला है और तो यह यह हुआ कि आप सभी किसानों को इस राजी गांधी किसान नायजना के लाव मिल रहा है प्रधान मंति जो किसान सम्मान निधी निधी है उसमें आपने तो वर्गी कृत कर दिया उच्छा है तो ये कभी इधर उधर कर रहे हैं, लेकिन इसे कोई बहुत ज्यादा फायदा नहीं हो रहा है, हम तो सभी किसान, चाहिए छोटे हो, बड़े हो, चाहिए उसके भी, और हमारे हैं भूमी इंस्ट्रमिक नहीं है, जो लेंडलेस लेवर हैं, अग्रिकल्चर लेवर, उसको भी 7000 रुपे साल आना दे रहे हैं, जो देश में कहिनी दिया जा रहा है, मुक्रमंत्री जी, धर्मांतरन पर एक सवाल है, रक्षा मंत्री जी, 36 गड़ आये थे, और उन्होंने कहा कि, 36 गड़ में लगातार धर्मांतरन हो रहा है, और इसे रोकने की जरूरत है, सरकार कुछ नहीं कर रही, क्या ये सही है? पूरे देश में हो रहा है, तो केंद्रम नियम बना जाना चाहिए, कोई भ्यक्ति धर्म बनना चाहिए, वो तै करें कि संसत तो उनका है, ये सवाल तो उनसे पूछा जाना चाहिए, दूसरी बात, 36 गड़ में मैंने जो केवल राजना सिंग जी नहीं, और नहीं लोगों नहीं भी आरोप लगाया, तो मैंने आखड़ी निकलवाया, किस काल में सबसे ज़्यादा चर्च बने है, क्योंकि जब आदमी धर्म परवर्तन करेगा, ये कोई भी धर्म मानने वाला हो, यदि सिख हो, तो वहां गुरुद्वारा बनेगा, ये क्रिस्चन है, तो चर्च बनेगा, ये मुसल्मान है, तो महां मसजिद बनेगा या जैन 만दिर बनेगा, बुद्ध मदेगा, जो भी हिंदू है, तो कोई सेव है, तो कोई प्वेशनुक मंदिर बनाएगा, कभिर पंथि है, तो सब जो व्रुद्वार रहे है तो पहले इंसान को उमत वाला होना चाहिए, मता उलंभी होना चाहिए, तब वो इस्ट्रक्चर खड़ा होगा, तो हमने आखड़े निकाले, और मैंने चुनोती दी, कि सबसे ज़्यादा चर्च भारती जनता पार्टिक सासन काल में बना, रमान सिंह की काल काल में, और इस चुनोती कि स्विकार कर रहे हैं, न वो आखड़े प्रस्तूत कर रहे हैं, मेरे पास हैं आखड़े, किस काल काल में बना, कि आजादिक पहले कितने चर्च थे, आजादिक बाद कितने, किस काल काल में कितना बना, और भारती जनता पार्टिकार काल में, क्योंकि वहाँ क्रिश्चन पह जा स्थटो पहले आयोगा, सुमाए्ट मेराभी पहले इनसानले आएगा। फोकर पिर स्ट्रक्चर था रखड़ के बनाएं, चाहीव पत्थर किसी बनाएं। जो बाद मी बनेगा। इसा मसी पहले चर्च बन गया था क्या है नहीं था क्राय लिंग यह पादॹ लां के पहले राम बंदीर मनें था प्र अश्ट के यह तो इसा मासी वे उसके बात नहीं कर रहा है क्रिश्क मंदीर बने है हनुमान के मंदिर बने, तो हनुमान जी पहले हुए न, उसके बाद तो मंदिर बना, तो मेरे मत अब यह है, यह चुनोती स्विकार नहीं करें, धर्मान तरन इन ही कारकाल में सबसे ज़्यादा हुआ, यह मेरा आरोप है, तो जो UCC law है, इसके बारे में आपके क्या विचार ह आना चाहिए, नहीं आना चाहिए? नहीं, पूछ रही हूँगे. जब तक कि ड्राप्ट आप नहीं देंगे, विचार कैसे रखेंगे? आपने विचार कुछ आपसे पूछा गया? नहीं कोई पूछा नहीं किया और पूछेंगे था हम बताएंगे जब तक ट्राप्ट नहीं देगा तब तक हम बचाएंगे कैसे आप करना क्या चा रहे हो सबसे पहली बात दे और UCC से मतब प्रभाईत कौन-कौन लोह होंगे यदे आप केवल समान नागरिक्ता के बात करें तो हमारे तो आदवासी लोग रूडी परमपरा क मानने वाले हैं वो नहीं मानेंगे 32 परसे हैं तो वही है भही हमारे हैं दूसरे और भी समाज और जाती के लोग हैं जो रूडी परमपरा से चलते हैं जैसे नॉर्थीस्ट में हैं सभी जगह हैं उनके अपनी परमपरा है और उसके साथ से गवर्न होते हैं तो 36 गड़ में नहीं लागू हो सकता लागू नहीं हो सकता मैं नहीं कर रहा हूँ लेकिन आपको ड्राप्ट क्या है इन से पूछ नहीं यह सवाल गलत ब्यक्ति से पूछ रही है मैं हिमाचल प्रदेश पे आती हूँ आप चुनाव प्रबंध में आपने बहुत कार केया था वहाँ पर प्रियांका जी के साथ और क्या वो प्रियांका गांधी 36 गड़ में चुनाव के दोरान प्रचार करने आएंगी आचु कि बस्तर में गई गई प्रियांका जी पहली बार गई थी और खासकर बस्तर से तो गांधी परवार के बड़ा लगाओ रहा है इंद्रा जी भी जाती रही है उसके बाद राजी जी और राजी जी सुनिया जी दोनों मतब प्रधान मती बनने इस पहले ही अनिक दोरे उनों के राजीव गांधी जी और उसके साथ में सुनिया जी भी होती थी तो अगर इतना करीबी रिष्टा रहा है गांधी परिवार का चतिसगर के साथ तो क्या प्रियांका गांधी दोहजार चॉबिस में चतिसगर से चुनाव लड़ सकती है लड़े तो हम स्वागत करेंगे लेकिन फैसला था ही कमाना उनको कूट को करना है कहां से लड़ेंगे पर आप उन्हें जानते हैं तो आपको पता होगा कि क्या उनकी मानसिक्ता जो है वो चुनाव प्रचार तक ही सीमित है या वो असल में रियल पॉलिटिक्स में आना चाहती है नहीं होगी मैंने इसमाजता प्रियंका जी चोनाओं लडेंगी इन दोनों के हरी जंडी मिलने बात तो कोई रोग भी नहीं सकता दो हजार चॉविस में जो जो यह इंडिया ग्रूपिंग की जो चैलेंज है बीजेपी को आपके हिसाब से क्या यह इस इस इत वरकिंग इस इ इंडिया बनना उसके बाद से पूछना मतब कितनी घवराथ है केंदर की सरकार को इंडिया की गठन होने से सबसे घमंडिया से लेकर पता नहीं क्या-क्या बोल डाले हैं मतब यह काम तो जबरदस्त हुआ है तभी इतनी घवराथ है और सारे पत्रकार सवाल इसलिए इतनी घिवरा तो जम्स ऐ फλन हूना हुए नहीं कि अरडियें के लिए नहीं की यह क्योंछता है प्रॉसन्य साइजिई गए तो कीजेशन सकी जाने जाने मीडिया में कैसे बने रहना है वह एक दिन गए और धर मुंसाला और आ गए और दिल्ली माहन एक बाद में कल से सारे पत्रकारों की सवाल है केजरिवाल जी 36 गड़ गया थे तो देखे मतब यह केजरिवाल जी बाद को जानते है कि मीडियम कैसे बना राना है वो गुर तो जानते हो पर आप जानते हैं यह क्यों हो रहा है? क्योंकि अमिचसा जी ने संसद में कहा था ना? कॉंग्रिस की तरफ मुड़ते हुए कहा था कि आप खरगे जी को शायद कहा था कि आप ये जो बिल की तरफदारी कर रहे हैं, ये केजरी वाल जो जी है, आम आदमी पार्टी जो है, वो हमारी साथ लडाई नहीं है, मतलब कि बीजेपी के साथ लडाई नहीं है, उनकी लडाई जो है ये आपके साथ है, और जैसे ये पार्लिमेंट सेशन खत्म हो जाएगा, वो आपसे लड़ने लग जाएंगे, और वही हुआ, मतलब मॉनसून सेशन खत्म क्या हुआ, वो 36 गार पहुंच गए, और फिर बहुत दीज़ा सून रहा था, कि लोग सभा में विपक्ष के लोगों बोलने नहीं देते, लेकिन आपके सवाल से ये बात तैय हो गया, कि केमरा भी कि वो सत्ता पक्ष के तरफ राता है, क्योंकि आपने कहा कि किसके तरफ देखते हैं, उन्हों किसके तरफ देखके बोल रहे थे, आप भी नहीं पता पारे हैं, क्योंकि केमरा उधर घुमा नहीं नहीं उन्हों कहा करें, जी जी बोलते हैं, तो वो केवल चेयर को दिखाते रहते हैं, यह जो शिकायत थी, वो आपने तस्दीक कर दी, आप इस बयान से लोगा, यह भी आप जानते हैं, कि किसी भी टीवी चैनल को परमिशन नहीं है, संसत के अंदर जाने की, सारे कैमरा आज जो है, वो संसत टीवी के होते हैं, हम तो सिर्फ वह यह मतवर है वही कहा रहा हूं, मतुर रहुल जी काते हैं, कि हम jaki बोलने नहीं जा जाता, तो पिलकुल सही बास। वो भी चेर कहती है, वो भी मीडिया नहीं कहती है ना, वो भी मीडिया नहीं कहती है, वो तो चेर के उपर निर्भर, जो स्पीकर कहेंगे वो ही करेंगे, जो आरोप लगे हैं और जो चर्चा में है, वो सही सावित हुआ है, और किसके तरफ देख के बोलें हैं, आप नहीं ब पूछे क्योंकि चब्विस दल के लोग हैं उसके मुख्या से पूछे वह लोग बता पाएंगे बर मुख्या तो तैहीं नहीं हुआ 24 दलों की मुखिया हझा कोन है अच्छा अलग अलग हो दिन ने उस मिटिंग में ना पटना जैसे ना बैंग्लूरूरू मूंबाइ नी जाने वाला हूं ये लोग जाएंगे विह लोग कि बताएंगे भई कहें हैं तो मैं वही जा रहाओ को गलत आदमी से सवाल पूछ रहे हैं. क्योंकि पंजाब में तो कॉंग्रिस ने कह दिया कि हम तो इनके साथ नहीं रहेंगे आम आदमी पार्टी के खिलाफ हैं. हम लड़ेंगे चुनाव उनके खिलाफ हैं. वो अपने इस्टेट के नेड़ा हैं और हमारे यहां तो डिमोक्र इन्डिया गूर्पिंग है. इसमें Pan-India Party तो सिर्फ Congress है. और कोई पार्टी नहीं है. आमार्मी पार्टी जो है उनको अभी-अभी दरजा मिला है. लेकिन Pan-India Party और सबसे ज्यादा राजमे सरकारे Congress की हैं. तो जाहिर से बात है कि लोग सोचेंगे कि Congress की तरफ से होना चा कि इसके लिए रहुल गांधी जी मैं समाझता हूं कि सबसे जगी ब falar तियुकिन पिर रहुल गांधी कहते हैं saya नहीं बनना चाहता हूं कि वहु उनक व सोचने की ऐसा है लेकिन मुझे सोचने को रोख सकता है मैं अपने विचारा बिव्यक्त करना चाहता हूं, उसको कोई रोख सकता है। दोहजार चॉबिस को लेकर आपके, how much hope do you have? क्योंकि अभी जो सर्वे निकला है, उसमें कहने हैं कि the most favored candidate for chief minister is Bhupesh Bagail. तो आप क्या समझते हैं कि, who is the front runner? आपकी party या फिर BJP की टकर है इस बार? भारती जनता party भी अकले नहीं लड़ रही है, उसके दो महत्पून विंग है, ED और IT, वो लड़ रही है, चुनाओ, तो हमको केवल BJP's नहीं लड़ना है, IT और EDs भी लड़ना है. तो आप समझते हैं कि, सरकार फिर से आपकी बनेगी? बिलकुल बनेगी, Congress सरकार बनेगी. Congress की सरकार. चलिए 2024 के लिए हमारी तरव से आपको बहुत बहुत तरव मेरा 2023 में होगा चुनाओ. 2023 में. 2024 लोग सभाय है. 2023 के लिए और जर्मतिर की शुबकामना है हमारी तरव से तरव से आपके मूह में घिसकर. चलिए 2023 के लिए, और जर्मतिर की शुबकामना है हमारी तरव से. Thank you so much. Thank you. Thank you for watching or listening to this edition of A&I Podcast with Smita Prakash. Do like or subscribe on whichever channel you are seeing this or hearing this. Namaste, Jai Hind. कर दोदोदूने दोदोदूने शिर्मतिर के लिए और जर्मतिर के लिए।ूने चलिए भी तोदूने तरव से.